फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे क्लास टेंथ है, science science सब्जेक्ट है, चैप्टर नंबर थ्री। इसे जितने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। आप इस वीडियो को एक बार देखिए और इससे कोई भी क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का नहीं छूटेगा, ठीक है। तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। और हमारे इस चैनल को अगर आपको रेगुलर इस पे बने रहना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी प्रकार का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर, टोटल क्वेश्चन हम यहाँ पच्चीस लिए हैं, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, धातुएं कठोर सतह से टकराने पर आवाज़ उत्पन्न करती है, उसे क्या कहते हैं? तो देखिए, जब धातुएं कठोर सतह से टकराती है तो आवाज़ उत्पन्न करती है, उसको कहते हैं सोनोरस, ठीक है, उसको कहते हैं सोनोरस। याद रहेगा आंसर इसका। तो कुछ है ऑप्शन वाला भी है और कुछ लिखने वाला भी है, ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ऐसी धातु जिसे चाकू द्वारा आसानी से काटा जा सकता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है सोनोरस, बी है सोडियम, सी है मैग्नीशियम, डी है लेड। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही, सोडियम को चाकू द्वारा आसानी से काटा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ऐसी धातु जो उष्मा की सर्वोत्तम चालक होती है, उष्मा की सर्वोत्तम चालक होती है। फर्स्ट ऑप्शन है सिल्वर, सेकंड में है कॉपर, और सी है दोनों, और डी है कोई नहीं। तो देखिए सिल्वर हमारा सिल्वर हमारा सबसे सर्वोत्तम चालक है। ऐसे कॉपर भी है लेकिन फर्स्ट पर है सिल्वर, उसके बाद सेकंड पर है कॉपर। तो यहाँ पर सिल्वर है इसलिए हम लोग ऑप्शन मानेंगे सिल्वर, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर, वह धातु जो हथेली पर रखने से पिघलने लगती है, बताइए उसका नाम क्या है। ऑप्शन देखिए, फर्स्ट में पीबी यानी कि लेड, और बी में है गैलियम, सी में है ग्रेफाइट, और डी है कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? गैलियम, ठीक है। आंसर आंसर इसका याद रहेगा गैलियम। गैलियम का सिंबल क्या होता है? जी ए, जी ए इसका सिंबल होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक ऐसी अधातु जो चमकीला होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है गैलियम, बी है तांबा, सी है कार्बन, डी है आयोडीन, ठीक है। तो अधातु बोला है और चमकीला होता है तो वो होता है आयोडीन। आयोडीन अधातु होते हुए भी चमकीली होती है। आयोडीन का सिंबल होता है आई, सिंबल भी याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक ऐसी अधातु जो विद्युत का सुचालक होता है। ये अधातु तो है लेकिन सुचालक, ठीक है, कंडक्टर होती है। तो कौन सा ऑप्शन है इसका? ऑप्शन नहीं है, आपको खुद ही लिखना है। तो क्या बता सकते हैं क्या होगा आंसर इसका? तो जी हाँ, बिल्कुल सही समझे, ये कार्बन का अपरूप है जिसे ग्रेफाइट कहते हैं, ग्रेफाइट, ग्रेफाइट, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, प्रकृति में मुक्त यानी मतलब कि स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है वह धातु है, यानी कौन सी पाई जाता है? ऑप्शन आपके पास है, ऑप्शन नंबर ए है एच जी यानी कि पारा, पी बी यानी कि सीसा, ए यू यानी कि सोना, और इनमें से सभी। तो बताइए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, तो हो जाएगा हमारा सोना, क्योंकि ये ही स्वतंत्र रूप से पाया जाता है, क्योंकि ये कम रिएक्टिव है, ये कम अभिक्रियाशील धातु है, इसीलिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, कमरे कमरे के ताप पर द्रव होती है, यानी कमरे के ताप पर कौन सी धातु द्रव होती है उसका नाम बताना है आपको। ऑप्शन ए है सोडियम, बी है तांबा, सी है पारा, डी कोई नहीं। तो बताइए कौन सा ऐसा धातु है जो द्रव होती है कमरे के ताप पर, ठीक है। तो इसमें हमारा ऑप्शन हो जाएगा पारा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, याद रहेगा। चलिए question number nine, question number हमारा नाइन है, ए, पारा का सिंबल क्या होता है? पारा का सिंबल होता है एच जी, एक होता है ए जी, ठीक है, ए जी होता है चांदी का और एच जी है पारा का। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, ऐसी अधातु जो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है, सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है वो अधातु का नाम बताना। यहाँ पर धातु था और यहाँ पर अधातु, तो देखिए सोडियम तो धातु है हमारा, ब्रोमीन हो जाएगा सही ऑप्शन, ब्रोमीन का सिंबल आप हमें बताएगा कि क्या होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी तो होगा नहीं, ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। डी एन टी लिखे हैं मतलब नन ऑफ दीज लिखे हैं, शॉर्ट में लिख दिए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है, जो धातुएं सर्वाधिक आघातवर्ध्य तथा तन्य होती है, यानी कि जो ज़्यादा खींचा जा सकता है और जो ज़्यादा पीटने पर फैलता है वो कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए है ए यू यानी कि सोना, ब्रोमीन और सिल्वर, और डी है ए और सी दोनों, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा डी, ए और सी दोनों, याद रहेगा आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा है ग्यारह, क्वेश्चन नंबर हमारा है ग्यारह, विद्युतीय परिपथ बनाने में किस धातु का उपयोग किया जाता है? बताइए विद्युत परिपथ बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है तांबा यानी कि कॉपर हो गया, ब्रोमीन, सिलिकॉन और नन ऑफ दीज, ठीक है, कौन सा इसमें ऑप्शन हो जाएगा? तो हो जाएगा बिल्कुल सही समझे ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है, तांबा यानी कॉपर। क्वेश्चन नंबर बारह, कौन से उभयधर्मी ऑक्साइडों का उदाहरण है? उभयधर्मी ऑक्साइडों का उदाहरण है, ठीक है, देख सकते हो ऑप्शन एल्युमिनियम ऑक्साइड, ये जिंक ऑक्साइड है, ऑप्शन नंबर सी में ए और बी दोनों और D none of the, option number C हो जाएगा दोनों, ठीक है, उभयधर्मी ऑक्साइड। चलिए क्वेश्चन नंबर है तेरह, भूपर्पटी में सर्वाधिक प्रचुर तत्वों का नाम बताना है आपको। भूपर्पटी में सर्वाधिक प्रचुर तत्वों का नाम बताना, तो इसका हो जाएगा ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन। चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा चौदह क्वेश्चन नंबर है, प्रकृति में पाए जाने वाला सबसे कठोर अधातु है। ऑप्शन नंबर ए है सोना, बी है चांदी, सी है हीरा, डी है ग्रेफाइट। बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा? तो ये हीरा ऑप्शन सही है, ठीक है। हमें बताएगा हीरा किसका अपरूप धातु अधातु है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, खुले में रखने पर आग पकड़ लेते हैं उसका नाम है, मतलब कौन सा इसमें से रखते हैं कि आग पकड़ लेते हैं खुले में रखने पर। ऑप्शन नंबर ए है के मतलब है यहाँ पर पोटेशियम, ठीक है। अब बी, ऑप्शन नंबर बी है सोडियम, सी है ए और बी दोनों, और डी है none of these. Option number हो जाएगा हमारा सी, ठीक है। पोटेशियम और सोडियम दोनों बहुत ही रिएक्टिव शील धातु हैं और ये बहुत तेज़ी से अभिक्रिया करते हैं, इसीलिए हम इसे केरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह है, सबसे अभिक्रियाशील धातु है, तो अभी हम आपको बताएं सबसे अभिक्रियाशील। देखिए ऑप्शन नंबर ए है सोडियम, बी है मैग्नीशियम, सी है कैल्शियम और डी है पोटेशियम। तो सोडियम भी है पोटेशियम भी है, दोनों तो है ही, ठीक है। लेकिन सबसे अभिक्रियाशील धातु तो पहले तो पोटेशियम मारेंगे, वैसा ऑप्शन कोई भी है नहीं, इसलिए हम ज़्यादा पोटेशियम को पहले मारेंगे। फर्स्ट पोजीशन पोटेशियम है, सेकंड पर सोडियम है। क्वेश्चन नंबर है सत्रह, कौन सी धातु आसानी से संक्षारित नहीं होती है? कौन सी धातु है जो आसानी से संक्षारित नहीं होती? ऑप्शन नंबर ए है सोडियम, बी है मैग्नीशियम, सी है सिल्वर और डी है कोई नहीं। तो बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सिल्वर का, ठीक है, ये ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा C, option number C. Question number सत्रह का ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अठारह, ताम्र एवं टिन के मिश्र धातु को कहते हैं। बताइए ताम्र एवं टिन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो ताम्र एवं टिन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं, जल्दी बताइए इसको। ताम्र का हम बता दें सिंबल होता है कॉपर, ठीक है। टिन, टिन का सिंबल क्या होता है? टिन का होता है, टिन का इसका हो जाएगा एस एन, ठीक है, टिन का एस एन। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा बोलिए? इसका हो जाएगा कांसा, ठीक है, कांसा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ब्रांज भी बोलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का हो जाएगा कांसा। चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एक ताम्र मतलब कॉपर समझिएगा, ठीक है। कॉपर और जिंक के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? कॉपर और जिंक के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो इसको मिश्र धातु कहते हैं पीतल, पीतल, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस है, सीसा यानी कि लेड और टिन की एक मिश्र धातु का नाम बताइए। अब यहाँ पर सीसा और टीन का मिश्र धातु का नाम बताना है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन तो है ही नहीं, यहाँ पर हो जाएगा सोल्डर। होल्डर नहीं समझिएगा, ये बॉल में टांगने वाला होल्डर नहीं है, सोल्डर, जो कि वायर वगैरह को जोड़ा जाता है। आप देखे होंगे इलेक्ट्रिसिटियन क्या करते हैं, किसी भी तार को जोड़ना रहता है तो उसको गर्म वाला जो रहता है धातु उसको ठकाते हैं उसमें, मतलब एक पतला तार जैसा रहता है और तब उसको जोड़ते हैं, वही है सोल्डर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, स्टील का मिश्रण है, इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा? लोहा और तांबा, लोहा और कार्बन, और सी में दोनों, और डी कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लोहा और कार्बन, क्योंकि लोहा में शुद्ध लोहा से हम लोग कोई भी सामान नहीं बना सकते हैं, इसीलिए उसमें थोड़ा सा कार्बन मिलाया जाता है ताकि वो स्टील बन सके, मजबूत बन सके, कठोर बन सके। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस है, मिश्र धातु में एक धातु पारा हो तो उसे क्या कहते हैं? अगर मिश्र धातु है और उसमें एक धातु पारा है तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं अमलगम, अमलगम। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? बताइए, आप लोग सोना के बारे में जानते होंगे, तो शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? चौबीस कैरेट का शुद्ध सोना होता है। ठीक है, अब आप बताइएगा कमेंट करके कि चौबीस कैरेट का होता है तो गहने बनाने के लिए कितने कैरेट के होते हैं, कितना कैरेट के यूज कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस है, एक ग्राम सोने से कितनी लंबी तार खींची जा सकती है? तो एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर लंबी तार खींची जा सकती है, ये इतना तन्यता इसमें होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर हमारा पच्चीस है और ये लास्ट क्वेश्चन है, सोने के आभूषणों को बनाने के लिए कौन सी तत्व मिलाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए है कॉपर और टीन, ऑप्शन नंबर बी है कॉपर और जिंक, ऑप्शन नंबर सी है सीसा और टीन, ऑप्शन नंबर डी है सिल्वर यानी कि चांदी और कॉपर। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा डी सही। ठीक है, या तो चांदी मिलाया जाता है या फिर कॉपर मिलाया जाता है, तब हमारे आभूषण बनाने के लिए सोने सही होते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारे चैनल को अगर अच्छा लगा होगा तो आप ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं अगले।